आज हम लोग सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। कल हम लोगों ने कुछ रूल्स को पढ़ा था जिसमें हम लोगों ने वर्ब और सब्जेक्ट के बारे में पढ़ा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देखें क्योंकि वो आपको ज़रूर हेल्प करेगी। और आज के वीडियो में हम सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करेंगे और वर्ड्स के साथ। और ये वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आप जब भी सेंटेंसेस बोलते हैं तो इन वर्ड्स का यूज़ हम बिल्कुल सेंटेंसेस के शुरुआत में करते हैं। तो hey guys, welcome back to my channel. आज हम लोग फिर से प्रैक्टिस करने वाले हैं क्योंकि बोलना है तो प्रैक्टिस ज़रूर करना है या फिर कोई भी सब्जेक्ट लेना है प्रैक्टिस मस्ट है। तो पहला वर्ड है now days. Now days यानी आजकल। आजकल वह जिम जा रहा है। ये एक कॉमन सेंटेंस है तो English में बोलेंगे nowadays he is going to gym. Nowadays he is going to gym. अब दूसरा वर्ड देखेंगे these days. These days यानी आजकल या इन दिनों। आजकल मैं हिंदी बोल रहा हूँ। आजकल मैं हिंदी बोल रहा हूँ। These days I am speaking Hindi. These days I am speaking Hindi. तीसरा वर्ड है there. There means होता है वहाँ। वहाँ जाओ। वहाँ जाओ को बोलेंगे हम लोग गो there. जब भी आप कोई वर्ड्स पढ़ें तो उसको सेंटेंस में डाल के प्रैक्टिस ज़रूर करें क्योंकि उससे वो आपको याद हो जाएगा। तो अगला वर्ड है what ever यानी जो भी। जो भी तुम्हें पसंद हो। आगे का सेंटेंस ये अधूरा है। जो भी तुम्हें पसंद हो तो English में बोलेंगे whatever you like. Wherever. Wherever यानी जहाँ कहीं भी। आप जहाँ कहीं भी जा खाना चाहते हो खा सकते हो। आप जहाँ कहीं भी खाना चाहते हो खा सकते हो, यानी किसी भी रेस्टोरेंट में जा सकते हो। तो English में हम लोग क्या बोलेंगे इसको, wherever you want to eat you can. Wherever you want to eat you can eat. तो ये सेंटेंस हो गया जो कि आप बोल सकते हैं। इसके बाद हम लोग अगला वर्ड्स लेंगे day before yesterday. Day before yesterday कोई बात होती है तो हम लोग कहते हैं ये तो परसों हुआ था। तो English में बोलेंगे डे बिफोर यस्टरडे यानी परसों बारिश हुई थी। ये कॉमन सेंटेंस है, English में बोलेंगे it rained day before yesterday. It rained day before yesterday. अगला वर्ड है day after tomorrow. Day after tomorrow यानी परसों आने वाला कल जो होता है उसको बोलेंगे। मैं परसों जा रहा हूँ। मैं परसों जा रहा हूँ। I am going day after tomorrow. I am going day after tomorrow. मैं परसों जा रहा हूँ। फोर टाइम्स। फोर टाइम्स इसकी जगह पर आप कोई भी वर्ड ले सकते हैं, फाइव टाइम्स या सिक्स टाइम यानी चार बार। मैं सप्ताह में चार बार बाहर जाता हूँ। तो फिर English में बोलेंगे I go out four times a week. I go out four times a week.
Right now, right now यानी अभी या तुरंत। मुझे अपनी किताब अभी चाहिए। मुझे अपनी किताब अभी चाहिए। I want my book right now. I want my book right now. मुझे अपनी किताब अभी चाहिए। टूवर्ड्स, टूवर्ड्स यानी की ओर या के ओर। मैं रेलवे स्टेशन की ओर जा रहा हूँ। आप कहीं भी जा सकते हैं तो उसमें ये वर्ड्स आप यूज कर सकते हैं। तो English में बोलेंगे I am going towards railway station. I am going towards railway station. मैं रेलवे स्टेशन की ओर जा रहा हूँ। When ever, when ever यानी जब कभी भी। आप जब चाहें तब जा सकते हैं। आप जब चाहें तब जा सकते हैं। You may go whenever you wish. You may go whenever you wish. Although, although यानी हालांकि या यद्यपि। हालांकि अलार्म बजा वह सोता रहा। हालांकि अलार्म बजा वह सोता रहा। Although the alarm rang he continued sleeping. Although the alarm rang he continued sleeping. Together, together यानी साथ साथ। हम साथ साथ रहते हैं। हम साथ साथ रहते हैं। We live together. We live together. हम साथ साथ रहते हैं। नथिंग, नथिंग यानी कुछ नहीं। मैंने कुछ नहीं सुना। मैंने कुछ नहीं सुना। इन वर्ड्स को आप अलग अलग सेंटेंस में अलग अलग तरह यूज कर सकते हैं। I have heard nothing. I have heard nothing. Near, near यानी नज़दीक। मैं आपके घर के नज़दीक हूँ। मैं आपके घर के नज़दीक हूँ। I am near to your house. I am near to your house. मैं आपके घर के नज़दीक हूँ। Whoever, whoever जो कोई भी, जो कोई भी, जो कोई भी तैयार हो। ये सेंटेंस अधूरा है, आगे इसमें आप कोई भी सेंटेंस ऐड कर सकते हैं। Whoever is ready. Whoever is ready. Ourself, ourself हम खुद। चलो खुद इंजॉय करते हैं। चलो खुद इंजॉय करते हैं। Let's enjoy ourself. Let's enjoy ourself. Until, until का मतलब निगेटिव होता है यानी जब तक कि ना। जब तक वह वापस नहीं आती हम यहीं रहेंगे। जब तक वह वापस नहीं आती हम यहीं रहेंगे। We will stay here until she comes back. We will stay here until she comes back. अगला वर्ड है नेवर। नेवर यानी कभी नहीं। मैं वहाँ कभी नहीं जाऊँगी। मैं वहाँ कभी नहीं जाऊँगी। तो English में हम लोग बोलेंगे I will never go there. I will never go there. मैं वहाँ कभी नहीं जाऊँगी।
जितने भी वर्ड्स हम लोगों ने पढ़े हैं, इन वर्ड्स को हम अलग अलग सेंटेंस में बोल सकते हैं। इसमें जो सेंटेंसेस लिए गए हैं सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल के लिए, ताकि आपको ये वर्ड्स याद हो सके। अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी पसंद हो आई हो तो लाइक करें और वीडियो को शेयर करें और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको आने वाली वीडियोस की सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। सो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।